आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Afghanistan सिचुएशन की। तो सिचुएशन दोस्तों काफ़ी ज़्यादा वर्स होती जा रही है Afghanistan में। हम काफ़ी न्यूज़ की बात करेंगे, काफ़ी खबरों की बात करेंगे। देखिए, आपको पता ही है कि जैसे ही 15 अगस्त के बाद से लेकर अभी तक, अब डेढ़ महीने से ज़्यादा हो गए हैं, और तालिबान जो है वो आगे ही बढ़ता जा रहा है, फैलता जा रहा है पूरे Afghanistan में। तो सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई है, ऑलरेडी ऑलरेडी ख़राब हो चुकी है। हमने देखा कि कैसे लोगों को मारा जा रहा है, बच्चों को मारा जा रहा है, उनके सर पे गोली मारी जा रही है। पंजशीर में तो अगर कोई भी दिख गया, किसी को ये मालूम चल गया कि भाई ये रेजिस्टेंस फोर्सेस का हिस्सा था, तो भी उनको मारा जा रहा है। तो बड़ा मुश्किल हो गया है, बहुत ज़्यादा। अब हम कुछ और खबरों की बात करते हैं जिससे आपको थोड़ी सी सिचुएशन की ग्रेविटी का पता लग जाएगा। भाई सबसे पहले तो ये है कि यूरोपियन यूनियन ने बोला है कि सिचुएशन बहुत खराब हो रही है। जो फॉरेन पॉलिसी चीफ है जोसेफ बोरेल, इन्होंने बोला कि देश में जो सिचुएशन है वो बद से बदतर होती जा रही है। ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस तो है ही, सोशियो Economic चैलेंजेस बहुत ज्यादा है, कोलैप्स होता जा रहा है, पूरा सोशल और Economic ऑर्डर खत्म हो गया है। और इस समय Afghanistan जीते जी नर्क है। यह भी बताया कि भाई अभी जो तालिबान में, जो तालिबान ने अपनी सरकार बनाई उसमें एक भी फीमेल मेंबर नहीं है, कोई रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, सब इन्होंने अपने ही लोगों को कर लिया है। औरतों और बच्चियों को स्कूलों से एबडक्ट करके मारा जा रहा है। ये हिसाब किताब। तालिबान ने अमेरिकन, अमेरिका से तालिबान जो है वो इकतीस अगस्त को चला गया था, मतलब तालिबान से अमेरिका इकतीस अगस्त को चला गया था, बीस साल का रूल था तालिबान। तो तालिबान ने यही बोला था कि सब कुछ बढ़िया होगा और हम जो है और कुछ भी नहीं करेंगे और औरतों और बच्चियों को हम पूरे जो राइट्स हैं वो देंगे, वो पढ़ सकेंगे। लेकिन ऐसा है नहीं, ना ही किसी को राइट्स मिल रहे हैं, इनफैक्ट इनको मारा जा रहा है, इनको एबडक्ट किया जा रहा है। तो अभी लेटेस्ट रिपोर्ट में जो तालिबान के स्पोक्स पर्सन है ज़ाबिहुल्लाह मुजाहिद, वो बोल रहा है कि भाई देखो अभी चीज़ें फाइनलाइज हम कर रहे हैं, स्कूल्स रीओपन होंगे और वुमेन्स को भी हम मिनिस्ट्री में बहुत जल्द इंक्लूड करेंगे। लेकिन ये सब बातें हैं, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है एक्चुअली में। तो इंटरनेशनल कम्युनिटी को यही बोरेल ने बोला है कि भाई देखो ऐसा है, Afghanistan का जो इशू है उस पर आप सब अपडेटेड रहें और ह्यूमैनिटेरियन वर्कर्स पे, आ, मतलब ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जो है तो उस पर आप बहुत ज़्यादा फोकस करें। और अभी मेन प्रायोरिटी यही होनी चाहिए कि वहाँ पे जो लोग सफ़र कर रहे हैं हम उनकी मदद कर पाए, क्योंकि ऑलरेडी Afghanistan भूख से गुजर रहा, भूखमरी से गुजर रहा है। यूरोपियन यूनियन ने अभी तक ह्यूमैनिटेरियन एड सत्तावन मिलियन यूरोस से 200 मिलियन यूरोस तक रेस की हुई है। देखेंगे दोस्तों क्या होता है, 677 यूरोपियन यूरो का टारगेट है। ये तो हुई एक बात, ये तो हुई कि इंटरनेशनल कम्युनिटी और यूनाइटेड नेशंस का भी यही कहना है, ये तो हुई इंटरनेशनल कम्युनिटी की बात है। दूसरा एक्सप्लोजन और शूट आउट मस्जिद के बाहर काबुल में, Afghanistan में, अभी कल की बात है, मस्जिद के बाहर जो ईदगाह मस्जिद है capital city, main capital city में, मेन लोकेशन पे, वहाँ पे एक्सप्लोजन हो गया, बॉम्ब ब्लास्ट हो गया। ये चीज है। मेमोरियल सर्विस चल रही थी वहाँ पे तालिबान स्पोक्स पर्सन, स्पोक्स पर्सन ज़बीहुल्लाह मुजाहिद की, और खत्म, बॉम्ब ब्लास्ट हुआ, दो सिविलियंस मारे गए तुरंत और बहुत सारे घायल, बहुत सारे घायल हुए। अभी तक किसी भी ग्रुप ने वहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लेम नहीं की है। मुजाहिद डेप्यूटी मिनिस्टर भी है इंफॉर्मेशन और कल्चर के, और एक्सप्लोजन जो है वो क्राउडेड प्लेस पे हुआ क्योंकि ये काफी हलचल रहती है यहाँ पे, भीड़ भाड़ वाला इलाका है। एंबुलेंस आई, लोगों को ले गई, ये चीज। फिर दो जर्नलिस्ट को और बाकियों को नंगरहार प्रोविंस में मार दिया। जिन्हुआ न्यूज एजेंसी ने बताया है कि जर्नलिस्ट को खत्म कर दिया गया। अपने रिलेटिव्स के साथ जा रहे थे वो जलालाबाद डिस्ट्रिक्ट में सैटरडे को, तो वहाँ पे इन्होंने देखा कि एक बंदूकधारी रिक्शा में आ रहा है और उनके ऊपर गोलियाँ चला दी। सादत का बेटा और ड्राइवर घायल हुए। अगेन किसी भी ग्रुप ने रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ली है। तो यही हिसाब किताब है। इससे पहले ऐसे ही सेम चीज, सेम इंसिडेंट हुआ था जिसमें तीन लोग और बीस से ज्यादा घायल हुए थे। तीन लोग मारे गए थे और बीस से ज्यादा घायल हुए थे। जर्नलिस्ट के खिलाफ वॉयलेंस जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। अब उसके बाद जो Afghanistan में टेक ओवर हुआ है, जो तालिबान ने किया है, तो जब से Afghanistan आया है, एक्चुअली कॉल आ गया था तो मुझे पॉज करना पड़ा, जर्नलिस्ट के खिलाफ वॉयलेंस जो है वो बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है। प्रेस फ्रीडम ऑर्गेनाइजेशंस ने ऑलरेडी बोला है कि भाई देखो दिक्कतें हैं जर्नलिस्ट के लिए, जर्नलिस्ट को ढूंढ ढूंढ के मारा जा रहा है, और अगर कोई जर्नलिस्ट, मतलब जो जर्नलिस्ट तालिबान के खिलाफ बोल रहा है उनको भी मारा जा रहा है। बहुत दिक्कत है। दो जर्नलिस्ट को खत्म किया गया, मार दिया गया, शूट आउट हो रहे हैं, आम लोगों को भी परेशान किया जा रहा है।
ये चीज़ है। फिर आखिरी खबर यह है कि पाँच पाकिस्तान के सोल्जर्स मार दिए गए। वजीरिस्तान, जो Afghanistan बॉर्डर का, Afghanistan बॉर्डर लगता है, वहाँ पे पाँच पाकिस्तानी सोल्जर्स मार दिए गए। टेरर अटैक हुआ, अगेन टेररिस्ट अटैक। पाकिस्तान की मीडिया अफेयर्स आईएसआई ने बोला है, मतलब जो आईएसआई का विंग, मीडिया विंग है, स्टेटमेंट में कहा है कि चार फ्रंटियर कॉप जो हैं, पर्सनल जो है वो मारे जा चुके हैं और इंस्पेक्टर मारा गया है इस अटैक में। इंसिडेंट नॉर्थ वजीरिस्तान में हुआ था। 30 सितंबर को, इससे पहले पाकिस्तान के एक आर्मी कैप्टन भी मारा गया था खैबर पख्तूनख्वा में। तो अटैक्स बढ़ते जा रहे हैं। अब ये सब हमको क्या बताता है और ये न्यूज मैं क्यों बता रहा हूं? ये न्यूज मैं ये बता रहा हूं, इसलिए बता रहा हूं क्योंकि तालिबान एक आतंकी संगठन है और ये लोग गोलियों से नीचे बात नहीं करते हैं। चीजें बद से बदतर होती जा रही हैं, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो गई है क्योंकि यहां पे सारे के सारे आतंकी ग्रुप एक साथ एक्टिव हो गए हैं। पाकिस्तान तालिबान को सपोर्ट कर रहा है और पाकिस्तान को यह लगता है कि हम इनको सपोर्ट करके बहुत बढ़िया, बहुत तारीफ मिलेगी और बहुत सब कुछ हम करेंगे, यहाँ पे रिसोर्सेज को यूटिलाइज करेंगे। लेकिन दोस्तों ये, ये सिर्फ इनका सपना है। पाकिस्तान में अभी रिसेंटली एक साल में अटैक बहुत हुए हैं, बहुत ज्यादा, पूरा देश ही खत्म हो जाएगा। तो भाई वही है कि अगर तुम गलत को सपोर्ट करोगे तो तुम्हारे साथ भी गलत ही होगा, अच्छा नहीं होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.